नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। हम बात करेंगे कि TTM EPS क्या होता है, TTM EPS हम किस तरह से निकालते हैं। तो वीडियो काफ़ी छोटा है, इन्फॉर्मेटिव है, आप अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले बात करेंगे हम ttm की कि ttm क्या है, उसके बाद देखेंगे दोनों को मिला के कि TTM EPS क्या है। तो ttm kya hota h, ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ, यानी कि कंपनी के पिछले बारह महीने के जो चार क्वार्टर है उनका जो टोटल योग है वो यहाँ पे होता है ttm. तो जैसे मान लीजिए कि ये नेस्ले इंडिया है और नेस्ले इंडिया की ये पिछले चार क्वार्टर है, तो पिछले चार क्वार्टरों में नेस्ले इंडिया ने यहाँ पे कितनी सेल्स की है उसका टोटल अगर आप निकालोगे तो वो अराउंड आएगा इसका ttm. तो इसका ttm हो गया यहाँ पे फिफ्टीन सिक्स थर्टी नाइन। और इसी तरह से अगर हम देखें कि मान लीजिए नेट प्रॉफिट है, तो नेट प्रॉफिट नेस्ले के पिछले चार क्वार्टर का अगर आप जोड़ोगे तो ये हो गया, यहाँ पे अगर आप टोटल भी करते हो तो सिक्स हंड्रेड प्लस फोर हंड्रेड लगभग ये हो गया वन थाउजेंड, और उसके बाद ये हो गया one thousand one five hundred plus five hundred one thousand ये भी हो गया। तो इस तरह से ये लगभग इक्कीस सौ के आसपास पहुंच गया है। तो टोटल प्रॉफिट है कंपनी का इक्कीस सौ करोड़। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये ttm है और यहाँ पे ये प्रॉफिट है, तो टू वन वन फोर यहाँ पे कंपनी का ttm हो गया है। मतलब सीधा है कि पिछले चार क्वार्टर को जोड़ दो, वो किसी भी कंपनी का ttm आ जाएगा। तो अब बात करें TTM EPS की, तो TTM EPS के अंदर भी अगर आप देखोगे पिछले चार क्वार्टर का जो EPS है अर्निंग पर शेयर, वो यहाँ पे जोड़ना होगा। लेकिन उससे पहले देखें हम EPS होता क्या है। तो EPS यहाँ पे किसी भी कंपनी की जो टोटल इनकम है किसी भी क्वार्टर में या किसी भी पर्टिकुलर ईयर में, कि पिछले तीन महीने में कंपनी ने इतनी इनकम कमाई, वो इनकम उसमें से हमने डिविडेंड कम कर देना है कि कितना डिविडेंड यहाँ पे कंपनी ने कमाया है वो कम कर दीजिए। और उसके बाद जो कंपनी के टोटल शेयर कितने हैं तो उसका अगर हम यहाँ पे भाग देते हैं तो किसी भी कंपनी का EPS निकल जाता है। तो EPS किसी कंपनी का जितना अच्छा होता है वो कंपनी उतनी हम मान सकते हैं कि काफ़ी अच्छी होती है। तो इस तरह से हम सिंपल वे में EPS निकाल सकते हैं। तो अब TTM EPS कैसे निकालेंगे? तो TTM EPS का मतलब साफ है कि पिछले चार क्वार्टर को यहाँ पे जोड़ देना है। तो यहाँ पे ये पिछले चार क्वार्टर हैं, तो इसका EPS अगर आप जोड़ोगे तो sixty plus forty hundred plus one sixty plus two ten और यहाँ पे फोर फाइव और थ्री, मतलब टू वन नाइन के आसपास यहाँ पे कंपनी का EPS आ रहा है पिछले चार क्वार्टर का। तो अभी यहाँ पे हम देखते हैं कि ttm, TTM में सेल्स हो गई, ये नेट प्रॉफिट हो गया और ये EPS हो गया, तो ये two one nine point two six. तो इस तरह से TTM EPS हम निकाल सकते हैं किसी भी कंपनी का। इसके लिए हमें उसके जस्ट अभी जो क्वार्टर चल रहा है उस क्वार्टर और उसके पीछे वाले तीन क्वार्टर की जो टोटल EPS बना है उसको यहाँ पे हमें जोड़ना है। तो आई होप वीडियो आपको समझ में आया होगा। Thank you, keep supporting.